नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे पौधों के बारे में जो बहुत ही जहरीले पौधे होते हैं। वो 5 पौधे कौन से होते हैं, वो आपको क्या नुकसान पहुंचाते हैं। देखिए, इनमें से कुछ पौधे तो ऐसे होते हैं जो आपको अंधा बना सकते हैं, कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो आपके पेट को पूरी तरह से ख़राब कर सकते हैं, और कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो आपको गूंगा कर सकते हैं, यानी कि आपको मूक बना सकते हैं, डम बना सकते हैं, आपकी बोलने की क्षमता को पूरी तरह से ख़त्म कर सकते हैं। वो 5 पौधे कौन से होते हैं और ये ज़्यादातर पौधे हमारे आसपास या हमारे घरों में ही पाए जाते हैं, तो इनसे बच के रहना बहुत ज़रूरी है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपको पूरे पांचों के पांचों पौधों के बारे में अच्छी तरह से पूरी जानकारी मिल सके। तो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट लोकेश दीक्षित और आप देख रहे हैं tension get out. तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले जो प्लांट्स होते हैं वो होते हैं यूफोरबिया। यूफोरबिया प्लांट्स बेसिकली वो प्लांट्स होते हैं जो कि कैक्टस होते हैं। कैक्टस प्रजाति के जो भी पौधे होते हैं यूफोरबिया होते हैं, जो कि आपने देखे होंगे ज़्यादातर पतले पौधे होते हैं और उनके किनारों पर बहुत सारे कांटे होते हैं। इन पौधों के टाइप्स तो बहुत ही अलग अलग होते हैं, लेकिन ये सारे के सारे लगभग कैक्टस प्रजाति के 99% जो पौधे होते हैं वो जहरीले होते हैं। इनके अंदर से एक पतला लिक्विड निकलता है या फिर कुछ पौधों के अंदर से कुछ प्रजातियों में एक मिल्की सैप यानी कि दूध जैसा चिपचिपा पदार्थ निकलता है जो बहुत ही जहरीला होता है। ये जो पदार्थ होता है अगर आपकी किसी भी तरह से आंखों में चला जाए, यानी कि आपको डायरेक्ट डालने की इनको आंखों में जरूरत नहीं है, अगर पौधा कटा हुआ है और आपने उसे हाथ लगा दिया, उसके बाद वो हाथ आपने अपनी आंखों से लगा लिया, तो इतना ज़्यादा जहरीला होता है कि इसका मिल्की सैप आपकी आंखों के संपर्क में आते ही अगले 5 से 15 मिनट या आधा घंटे के अंदर आपकी विजन को 6/6 से या 20/20 से सीधा गिरा के फिंगर काउंटिंग तक ले आता है। यानी कि अगले 15-20 मिनट में आपकी रोशनी को 100% से लगभग 10-15% पे ले आता है। ये इतना ज़्यादा जहरीला पौधा होता है। इसमें होता क्या है, आपको keratitis हो जाएगी, यानी कि आपकी आंख के अंदर सूजन आ जाएगी और जो आपके सामने की काली पुतली यानी कि कॉर्निया है उसकी जो ऊपर की लेयर होती है एपिथेलियम, ये उसको पूरी तरह से डैमेज कर देगा। उसके अलावा जो एडिमा, जो हमारी कॉर्निया है उसमें एडिमा हो जाता है, यानी कि उसके अंदर सूजन आ जाती है, उसकी जो लेयर्स होती हैं वो सूज जाती हैं, जिसके वजह से आपको तुरंत ही 15-20 मिनट आधा घंटे में धुंधला दिखाई देने लगता है। ये जो पौधा होता है अगर ये आंखों में चला जाए तो आपको डॉक्टर से ट्रीटमेंट लेना जरूरी होता है। और अगर आपको लगे कि इन पौधों का कोई भी तरीके से आपकी आंखों से संपर्क में आ गए हैं तो आपको अच्छी तरह से अपनी आंखें धो के साफ करनी चाहिए। दूसरी जो प्रजाति होती है वो होती है कैलोट्रोपिस गिगेंटिया।
ये क्या है, आप इसको बहुत ही अच्छे तरह से जानते हैं और ये जाना पहचाना पौधा होता है। आयुर्वेद में इसको मदार के नाम से जाना जाता है और हम लोकल लैंग्वेज में इसको बोलते हैं आंख, यानी कि अकोड़ा। कुछ जगह से अकोड़ा का नाम भी लिया जाता है। इसमें से भी यूफोरबिया प्लांट्स की तरह ही एक चिपचिपा मिल्की शेप यानी कि दूध जैसा पदार्थ निकलता है और ये भी आंखों के लिए बहुत ही ज़्यादा जहरीला होता है। इसमें भी सेम कंडीशंस वैसे ही पैदा होती हैं जैसे यूफोरबिया में। ये भी हमारी आंख के अंदर सूजन पैदा करता है और हमारी सामने की काली पुतली को डैमेज कर देता है। और इन पदार्थों के यानी कि इन पौधों के अगर संपर्क में आया हुआ बंदा समय पर इलाज नहीं लेता तो वो परमानेंटली अंधा भी हो सकता है। तीसरा जो पौधा होता है वो होता है सेंटा मारिया फीवरफ्यू। ये एक विशेष तरह की घास होती है जो इसका ओरिजिन है वो अमेरिका से है, यानी कि ज़्यादातर अमेरिका साइड में मतलब अमेरिकी महाद्वीप में पाई जाती थी, लेकिन अब तो ये अपने भारत में भी बहुत ही ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है। जैसा कि आप फोटो में देख रहे हैं, ये आपको कहीं भी रोड के किनारे लगी हुई मिल जाएगी और इसके अंदर भी एक बहुत ही जहरीला लिक्विड होता है जो कि आँखों के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक होता है और अगर आपकी स्किन पर लग जाए तो स्किन को बहुत ज़्यादा डैमेज करता है। चौथा जो पौधा होता है वो होता है रिसिनस। रिसिनस प्रजाति के पौधे जो होते हैं हम इन्हें सीधी भाषा में बोलते हैं अरंडी, यानी कि कैस्टर का पौधा। आपने देखा होगा मार्केट में कैस्टर ऑयल उपलब्ध होता है। अरंडी का जो पौधा होता है इसके पत्तों में और इसके तनों में एक रिसिन नाम का पदार्थ पाया जाता है। रिसिन जो पदार्थ है ये बहुत ही ज़्यादा टॉक्सिक होता है और इसकी एक समस्या और है, ये वाटर सोल्यूबल होता है, यानी कि ये पानी में घुलनशील होता है। अगर रिसिन यानी कि आप अरंडी के पत्तों को या तनों को किसी भी तरह से कोई आपका जो पानी पीने का स्रोत है या जहाँ पे आपके पशु पानी पीते हैं या किसी भी तरीके से अगर वो वाटर सोल्यूबल तो होता ही है, उसका जो अंदर का रिसिन है वो पानी में घुल जाएगा और अगर आप वो पानी पी लेते हैं तो आपके पेट में जाते ही ये आपके पेट को पूरी तरह से ख़राब कर देगा, यानी कि आपको दस्त लग जाएंगे और आपकी बॉडी में डिहाइड्रेशन हो जाएगा, जिससे अगर आपने समय पे ट्रीटमेंट नहीं लिया तो आपको बहुत ज़्यादा वीकनेस होके कभी कभी तो हैजा जैसी कंडीशन बन जाती है और ज़्यादा दस्त जाने की वजह से डिहाइड्रेशन होने की वजह से छोटे मोटे बच्चे की तो मौत भी हो सकती है। पांचवा जो पौधा होता है वो बहुत ही ज़्यादा ऐसा पौधा है जो सबसे ज़्यादा घरों में पाया जाता है। आप छोटे से छोटे प्लांट वाले के पास अगर खूबसूरती के लिए पौधा लेने जाएंगे तो वो लगभग लगभग सबके पास मिलेगा और आप लोगों ने उस पौधे को जरूर देखा होगा और क्या पता आपके घर में हो भी। वो पौधे होते हैं डमकेंस। हाँ जी, जैसा कि आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं, ये पौधे लगभग लगभग जो घर में सजाने के लिए पौधा लेके आता है लगभग सब लोग इनको खरीदते ही खरीदते हैं डमकेंस को। डमकेंस क्या नुकसान करते हैं, जैसा कि मैंने बताया, जैसा कि इसका नाम है डम, यानी कि ये मुंह को बना देते हैं। ये बंदे को गूंगा बना देते हैं। डमकेंस जितने भी पौधे होते हैं इनको पहचानने का तरीका होता है कि इनकी जो पत्तियां होती हैं इनके ऊपर एक नॉर्मल पत्ती के अलावा एक अलग कलर की लाइनें बनी होती हैं, या तो पत्ती के किनारे पे बनी होंगी या बीच में बनी होंगी। तो ये जो पौधे होते हैं डमकेंस, इनमें कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं कि अगर इन पौधों को कोई बच्चा खा ले या कोई बंदा अगर किसी तरीके से इनको खा ले या इन पौधों को अगर कुचल के कहीं पानी में पटक दिया है और वो पानी अगर कोई गलती से पी ले, तो आपकी जो वोकल कॉर्ड्स होती हैं, जो आपके लिए बोलने के लिए जिम्मेदार तंत्रिकाएं होती हैं, वो ख़राब हो जाती हैं। आपकी वोकल कॉर्ड सूज जाएंगी और वोकल कॉर्ड सूजने के वजह से आप गूंगे हो जाएंगे। ये टेम्परली गूंगापन होता है, लेकिन अगर समय पे ट्रीटमेंट ना लिया जाए तो ये परमानेंट भी आपको मूक बना सकते हैं। तो दोस्तों इन 5 पौधों से बच के रहिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक होते हैं और अपनी फैमिली को सेफ रखिएगा। तो हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि ये अच्छी जानकारी लोगों तक पहुंच सके। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आप तक ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस पहुंच सकें। नमस्कार दोस्तों, जय भारत, जय हिंद।